Hi everyone, this is Tarun Khandagare. ये वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं dunzo के बारे में। dunzo एक बहुत ही प्रीमियम startup है जो कि फूड डिलीवरी करता है। आप लोग को, बहुत लोग को पता होगा, जो मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं उनको अच्छे से पता है dunzo से वो उनने बहुत बार ऑर्डर किया होगा। तो हम इसमें देखने वाले हैं कि dunzo में salary स्ट्रक्चर कैसे है, एस डी वन को कितनी salary मिलती होगी, एस डी टू को कितनी salary मिलती है, एस डी थ्री को कितनी salary मिलती है, और dunzo में क्या-क्या फैसिलिटीज़ आपको मिलेगी अगर आप dunzo ज्वाइन करते हो, और dunzo में Work Life Balance कैसा है, टेक्नोलॉजी वाइज आपको क्या सीखने को मिलेगा, कैसा सीखने को आपको मिलेगा अगर आप फ्रेशर हो और आप dunzo ज्वाइन कर रहे हो तो आपको किस तरीके की चीज़ें वहाँ देखने मिल रही होगी। इस वीडियो में हम पूरी चीज़ें एक एक बात, इस वीडियो में हम पूरी चीज़ें जानेंगे कि dunzo के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेगी और dunzo अगर आप ज्वाइन करते हो तो क्या salary स्ट्रक्चर आपका होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, एस डी वन को जो कि मैंने यहाँ पे salary लिखी है 15.5 एल पी आपको मिल रहे होंगे, जो कि आपका बेस पैकेज होगा। उसके बाद बोनस dunzo देती है as a fresher one lakh, one lakh और, और उसके बाद हम देखेंगे बोनस dunzo देती है वन लाख और वन पॉइंट फाइव समथिंग लाख आपको मिल रहा होगा। ये मेरे को एक्यूरेट डेटा नहीं पता है क्योंकि हर कॉलेज में अगर ऑन कैंपस होता है या ऑफ कैंपस होता है तो ये डेटा थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, ठीक है। और स्टॉक बोनस में हम देखेंगे कि आपको one unit stock as a fresher मिल रहे होंगे। अगर आप सीनियर लेवल पे ज्वाइन करते हो तो आपको और ज़्यादा स्टॉक्स इसमें देखने को मिलेंगे। सो टोटल कंपनसेशन जो आपका होता है वो होता है stock plus bonus plus salary, और वो इक्वल टू 18 टू 20 एल पी आता है इन ए ईयर, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा पैकेज है जिसमें से आपको बेस पैकेज बहुत अच्छा देती है dunzo. आप कंपेयर कर सकते हो, कोई भी फैंग कंपनी आपको एज ए फ्रेशर सेम ही बेस दे रही होगी, ऐसा नहीं होगा कि बेस वहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा होगा, वो भी लोग सेम ही बेस देते हैं। तो dunzo एक बहुत अच्छी कंपनी है आपको फ्रेशर लेवल पे ज्वाइन करने के लिए। और अगर हम टेक्नोलॉजी वाइज देखें तो dunzo एक बहुत शानदार कंपनी है, dunzo एक startup है। हाँ, वहाँ पे थोड़ा सा फास्ट पेस इन्वायरमेंट है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपको काम बहुत ज़्यादा करना होता है। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी जो startup होता है वो थोड़ा सा फास्ट काम करता है, थोड़ी सी फास्ट चीज़ें वहाँ पे जल्दी जल्दी बनाई जाती है क्योंकि वो अपना बिजनेस ग्रो कर रहे होते हैं। जो भी कंपनी अपना बिजनेस ग्रो कर रही होती है वो थोड़ी सी फास्ट वे में काम करते हैं, जिससे कि बहुत ही आपको ज़्यादा सीखने को मिलेगा, आपको नई नई चीज़ों पे काम करने को मिलेगा, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होगी, आप बहुत ज़्यादा चीज़ें स्क्रैच से बना रहे होगे, जो एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप बड़ी कंपनीज़ में जाते हो तो वहाँ पे आपको प्रोडक्ट पूरा बना बनाया मिलता है, तो आपको ये सब चीज़ें वहाँ देखने को नहीं मिलती है। तो इसलिए मैं हमेशा प्रीफर करता हूँ कि आप startup ज्वाइन करो अगर आप फ्रेशर हो तो, वहाँ पे आपको एक अलग ही माहौल मिलेगा और एक अलग ही चीज़ें सीखने को मिलेगी। जब आप वन ईयर टू ईयर कंप्लीट कर लोगे तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे, जो कि एक बड़ी कंपनी में जो जाता है उसको उतनी चीज़ें नहीं आती है जितनी आप सीख लोगे एक दो साल में।
क्योंकि वहाँ पे यार लोग कम होते हैं। जब लोग कम होते हैं ना तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ज़्यादा होती है। स्क्रैच से बनते हुई चीज़ें जब आप देखते हो, इतना बड़ा सिस्टम को जब आप स्क्रैच से बनते हुए देखोगे तो वो लर्निंग अलग ही होती है यार, वो अपॉर्चुनिटी अलग ही होती है आपके लिए। तो ये बात को ध्यान में रखना जब भी आप startup और आपके पास दो पैकेज हो, कोई भी बड़ी कंपनी का और एक startup का, तो ये बात ध्यान में रखना। हाँ, salary इंपॉर्टेंट होती है, बट अगर salary में कुछ ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं है तो आप आराम से startup ज्वाइन कर सकते हो। तो ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर आप एस डी वन पे वन प्लस एक्सपीरियंस में dunzo ज्वाइन करते हो तो आपको जो salary है वो थोड़ी सी वेरी करेगी। आपका बेस पैकेज पंद्रह से बीस लाख के बीच में हो सकता है, ठीक है। ये डिपेंड भी करता है कि आपका प्रीवियस कंपनसेशन कितना था, उस पर बहुत ज़्यादा ये चीज़ निर्भर करती है। बट वन प्लस एक्सपीरियंस पे आपको पंद्रह के ऊपर ही बेस दिया जा रहा होगा dunzo में, ओके। और स्टॉक बोनस भी वेरी कर जाता है। यहाँ पे आपको एज़ कंपेयर टू फ्रेशर ज़्यादा स्टॉक बोनस मिल रहा होगा, ज्वाइनिंग बोनस भी आपको ज़्यादा मिल रहा होगा। अगर आपके पास कॉम्पिटिटिव ऑफर है तो आपके और भी चांसेस बढ़ जाएंगे कि आपको और ज़्यादा कंपनी पे कर रही होगी, ओके। और बोनस भी यहाँ पे आपका बढ़ जाता है, जो two, two lakh to three lakh के बीच में आपको मिल सकता है यहाँ पे dunzo के अंदर, अगर आप वन प्लस ईयर पे ज्वाइन करते हो dunzo. तो ये एक बहुत अच्छी बात है, आपको बहुत शानदार पैकेज यहाँ पे मिल रहा है एज ए फ्रेशर और as a one plus year experience. तो एक बहुत अच्छी चीज़ है यार, startup इतना दे रहा है आपको, लर्निंग अपॉर्चुनिटी इतनी है, बेनिफिट्स इतने हैं dunzo के पास, तो और क्या चाहिए, इतने में तो कर ही लेंगे यार ज्वाइन। चलो अब बात करते हैं एस डी टू पैकेज की, कि एस डी टू का पैकेज क्या होता है भैया। हमें ये बहुत जानना है यार कि हम भी तो एक दिन एस डी टू बनना चाहते हैं, भले आज नहीं पर थोड़े दिन बाद तो हम एस डी टू के लिए अप्लाई कर रहे होंगे, बन रहे होंगे। तो क्या dunzo हमारे लिए सही कंपनी है एस डी टू के लिए, क्या हमें अप्लाई करना चाहिए वहाँ पे? तो डेफिनेटली dunzo एक बहुत शानदार कंपनी होने वाली है आपके लिए, जो एक बहुत अच्छा पैकेज आपको प्रोवाइड कर रही होगी। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है, अगर आप two plus year to three plus year experience पे dunzo ज्वाइन करते हो तो आपको जो बेस salary है वो थर्टी एल पी ए मिल सकती है, ठीक है। थर्टी एल पी ए इनका मिनिमम है, जो मैंने देखा कि थर्टी एल पी ए दे रहे थे सबको। उसके बाद ये वेरी कर सकता है, अगर आपका पहले का कंपनसेशन ज़्यादा है और आप चाह रहे हो कि आपके पास कोई कॉम्पिटिटिव ऑफर है तो ये वेरी कर सकता है, थर्टी के ऊपर भी बेस पैकेज आपका जा सकता है। उसके बाद हम देखते हैं बोनस। बोनस जो है वो थ्री एल पी ए का है, तो ये भी बहुत अच्छा बोनस है, आपको ज्वाइनिंग बोनस मिल जाएगा जब, जब आप ज्वाइन करोगे। तो अब ये मैं श्योर नहीं हूँ कि ये ज्वाइनिंग बोनस जो है वो आपको एक साथ मिल रहा होगा ज्वाइनिंग के टाइम, या आपके जो बेस में डिवाइड बाय ट्वेल्व होके आ रहा होगा, base plus joining bonus और डिवाइड बाय ट्वेल्व, तो इस तरीके से भी आपको दिया जा रहा होता है। तो ये डिपेंड करता है, आपको कोई dunzo एम्प्लॉय से पूछना पड़ेगा जो रिसेंटली ज्वाइन हुआ है कि उसको किस तरीके से मिला है, तो इससे आप पता लगा सकते हो। उसके बाद परफॉर्मेंस बोनस है जो आपको साल के आखिरी में दिया जाता है जब आप एक साल कंप्लीट कर लेते हो, ओके। उसके पहले अगर आप कंपनी छोड़ते हो तो ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी। तो वो three lakh to four lakh five lakh ये वेरी करता है, बट मैंने देखा है कि थ्री लाख समथिंग आपको दिया जाता है। तो ओके, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है।
उसके बाद स्टॉक बोनस की बात करें तो स्टॉक बोनस 4.5 एलपीए के स्टॉक बोनस दे रहा है Dunzo as an S D two. तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप बिल्कुल ये चीज़ को प्रेफरेंस देना कि बहुत ज़्यादा आपको स्टॉक मिल रहे होंगे जब भी dunzo लिस्टिंग होती है कंपनी की, ई स्टॉक्स मिल रहे होंगे, जब भी कंपनी की लिस्टिंग होंगी तो आपको फ़ायदा होगा। डेफिनेटली dunzo एक अच्छा startup है, अच्छा ग्रोइंग startup है और बहुत शानदार ये मेट्रो सिटीज़ में चल रहा है, तो आप ये चीज़ ज़रूर याद रखें। रीअलोकेशन बोनस आपको fifty thousand to seventy five thousand something मिल जाएगा, तो ये भी अच्छी चीज़ है। अगर आप सिटी चेंज करते हो, अगर आप कोई न्यू सिटी में आते हो तो आपको डेफिनेटली ये चीज़ मिल रही होगी, ये बेनिफिट भी आपको मिल रहा होगा, तो ये अच्छा बेनिफिट है, आप ज्वाइन बिल्कुल कर सकते हो। तो यहाँ पे आपका टोटल कंपनसेशन हो जाएगा थर्टी सिक्स लाख। तो ये बहुत अच्छा अमाउंट देखने में लगता है और हाँ ये बहुत अच्छा अमाउंट है जो आपको साल भर में मिल रहा होगा। ऐसा नहीं हो रहा होगा यहाँ पे कि यार पचास लाख बता दिया बट साल में मुझे थर्टी लाख ही मिल रहे हैं, ट्वेंटी लाख लाख तो मुझे चार साल में मिलेंगे, ऐसा नहीं हो रहा है। थर्टी सिक्स लाख समथिंग आपको मिल रहे होंगे, आपको थर्टी टू थर्टी टू तो बेस ही मिल जाएगा, उसके बाद इस बोनस स्टॉक हटा भी दो तो आप थर्टी फाइव समथिंग आपको आराम से इन हैंड salary मिल जाएगी इन ए ईयर। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप डेफिनेटली ये चीज़ को प्रेफरेंस देना, जो कि startup में होता है। startup में बेस salary हमेशा ज़्यादा होती है और स्टॉक और ज्वाइनिंग बोनस ये लोग कम रखते हैं, तो बेस salary भी इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप कंपेयर करोगे चार साल में जो एक फैंग लेवल का पैकेज होता है चार साल के अराउंड, ये भी अगर आप थर्टी सिक्स लाख का इंटू फोर करोगे तो ये भी अराउंड उतना ही करीब बनता है चार साल के कंपेयर करोगे तो आप। और ऐसा भी नहीं है कि आपकी salary नहीं बढ़ेगी चार साल में, वो भी बढ़ेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप बहुत अच्छी कंपनी है dunzo, आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। अब देखते हैं एस डी थ्री का पैकेज कि एस डी थ्री का पैकेज क्या है। एस डी थ्री का जो salary स्ट्रक्चर है वो thirty five to forty five L P as a base package है। तो ये बहुत अच्छा पैकेज है और ये फोर्टी फाइव से वेरी भी कर सकता है, फिफ्टी भी जा सकता है, डिपेंड करता है आपका ईयर ऑफ experience कितना है, आपका प्रीवियस सी टी सी कितना था, ये सब चीज़ों पे डिपेंड कर जाता है। बट हाँ, कंपनी में ऐसा नहीं होता है कि ये बिल्कुल थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव पे फिक्स है। और इसका जो सी टी सी जाता है वो fifty to sixty L P A जा सकता है, स्टॉक, ज्वाइनिंग बोनस ये सब मिला के। तो ये बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है यार, इतना आपको दिया जा रहा है कंपनी की तरफ से, और क्या चाहिए, इतना काफ़ी है। और एक और चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा, dunzo में बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती है, जैसे कि फ्री फूड मिल जाएगा आपको, फ्री कैब फैसिलिटीज़ मिल जाती है, फ्री मेडिकल फैसिलिटीज़ मिल जाती है, बहुत सारी फैसिलिटीज़ dunzo देता है। और वर्क फ्रॉम होम का भी मैंने ऐसा सुना है कि वर्क फ्रॉम होम भी अगर आपको चाहिए तो dunzo प्रोवाइड कर देता है, आप घर से भी काम कर सकते हो। बट हाँ, कभी भी आपको थोड़ा बुलाया जा सकता है तो आपको उसके लिए तैयार रहना होगा। बट हाँ, मैंने देखा है कि dunzo वर्क फ्रॉम होम भी फैसिलिटी दे रहा है, तो एक बहुत अच्छी चीज़ आपको मिल जाती है। उसके बाद अगर Work Life Balance की हम बात करें तो Work Life Balance में भी dunzo बहुत शानदार काम कर रहा है। मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है कि सैटरडे संडे भी आपसे काम कराया जा रहा हो। हाँ, कुछ केसेस में हो सकता है, बट हाँ मेजोरिटी केसेस में ऐसा नहीं हो रहा है। जितना मैंने अभी रिव्यूज़ पढ़े हैं, जितना मैंने अभी देखा है, dunzo बहुत अच्छे से काम चल रहा है वहाँ पे। और startup होने के बावजूद एक अच्छा इन्वायरमेंट उनने मेंटेन करके रखा है, इतना ज़्यादा लोड नहीं है एम्प्लॉयज़ पे। एम्प्लॉयज़ के रिव्यू मैंने पढ़े तो बहुत शानदार रिव्यूज़ आ रहे थे, तो मुझे dunzo बहुत अच्छी लगी कंपनी। अब हम बात करते हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न की, कि जब एज ए फ्रेशर हम dunzo के लिए अप्लाई कर रहे होंगे तो हमें क्या पढ़ के जाना चाहिए या dunzo का पैटर्न कैसा है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, dunzo में थ्री टू फोर राउंड्स होते हैं। पहला राउंड आपका रिटन टेस्ट जैसे बाकी कंपनीज़ में होता है, उसमें वही डीएस के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, और वो दो question medium to hard level के हो सकते हैं। आपको पता होगा कि dunzo एक अच्छा startup है, अच्छा पे करती है, तो हाँ थोड़ा सा लेवल हार्ड होता है क्वेश्चंस का। रिटन टेस्ट में लेवल हार्ड होता है, अगर रिटन टेस्ट आपका निकल जाता है तो इंटरव्यू के राउंड ईजी होते हैं as compare to written test. Okay, तो इंटरव्यू राउंड्स में दो राउंड्स आपके डीएस के हो रहे होंगे, तीसरा राउंड आपका टेक्निकल हो रहा होगा, वो भी मैनेजर प्लस डीएस के साथ। ओके, तो मेनली एस डी वन पे फोकस रहता है कि आप डीएस में बहुत अच्छे होना चाहिए। डेवलपमेंट में उतना फोकस नहीं होता है। लास्ट राउंड में आपके जाके थोड़ा बहुत पूछा जा रहा होगा मैनेजर लेवल पे कि आपने क्या बनाया है, क्या किया है, मैनेजर राउंड में आपके साथ पूछा जा रहा होगा ये सब। बट 80% केसेस में डीएस पे इंटरव्यू बेस्ड होता है, थोड़ा बहुत सब्जेक्ट का पूछ लेते हैं, बट 80% डीएस पे ही होता है। तो आप डी एस में बहुत अच्छे होना चाहिए अगर आप dunzo क्रैक करना चाहते हो या dunzo का एग्ज़ाम दे रहे हो तो। ऐसे dunzo के राउंड होते हैं एज ए एस डी वन। अब हम एस डी टू की बात करें, जो अभी एस डी वन है बट एस डी टू बनना चाहते हैं, तो उनको कैसे राउंड देना होगा dunzo के लिए। तो एस डी टू लेवल पे आपका डी एस का राउंड थोड़ा सा ईजी हो जाता है, मतलब डी एस के राउंड एक दो हो रहे होंगे बट उसका लेवल थोड़ा सा ईजी होगा। क्यों, क्या रीज़न है इसका? ये हर कंपनीज करती है बिकॉज एस डी टू के लिए फोकस होता है उनका कि डिज़ाइन स्किल में आप बहुत अच्छे होना चाहिए। उनका मेन फोकस होता है कि आप designing skill, high level design में बहुत अच्छे होना चाहिए, आपकी लॉजिकल थिंकिंग बहुत अच्छी होना चाहिए, आप बड़ा स्केलेबल सोच पाओ, बड़े बड़ी बड़ी चीज़ों पे काम कर पाओ, बड़ा बड़ा जो हमारा सिस्टम है उसको अच्छे से हैंडल कर पाओ, उस, उसकी अच्छे से गाइडेंस दे पाओ दूसरे लोगों को। इसके लिए हर कंपनी चाहती है कि एक अच्छा एस डी टू हमारी कंपनी में आए, जिससे हमें भी बेनिफिट हो और हम भी उसे salary देने के लिए रेडी हो। तो ये चीज़ होती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है कि आप एस डी टू लेवल पे डिज़ाइन स्किल में अच्छे हो, डी एस में उतने अच्छे नहीं भी हो तब भी आपके चांसेस बनते हैं कि आप कंपनी क्रैक कर जाओगे, क्योंकि वहाँ पे थोड़े अलग टाइप के राउंड हो रहे होते हैं। वहाँ पे आपके मशीन कोडिंग राउंड हो रहे होते हैं, देख रहे होंगे वो कि कैलेंडर सिस्टम बना के बता दो यार कि एक हाई लेवल पे आप कैसे सोच रहे हो, कुछ भी ऐसी चीज़ें आपको बनवा के देखें दिखाना पड़ेगा वहाँ पे जो डेवलपमेंट रिलेटेड हो।
वहाँ पे ऐसा नहीं होता है कि आप डीएस में बहुत ज़्यादा आपसे टफ पूछ लिया। वहाँ पे डीएस में उनको पता होता है कि यार ये बंदा डेवलपमेंट कर रहा है, दो साल से कॉलेज से नहीं निकला है, तो इसे डेवलपमेंट ज़्यादा पूछना चाहिए हमें। डीएस पूछते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा कि डीएस बहुत ज़्यादा नहीं पूछते, बट मैंने जो देखा है वो लेवल थोड़ा सा कम होता है as compare to S D one. तो ठीक है, आपको डिज़ाइन स्किल पे काम करना होगा। डिज़ाइन राउंड आपके एक हो सकता है या दो भी हो सकते हैं, ये डिपेंड कर जाता है। अगर पहले राउंड में आपका फीडबैक बहुत अच्छा आता है तो दूसरा राउंड शायद आपका ना हो, बट अगर ऐसा नहीं होता है, उनको लगता है कि यार हाँ इसे एक और बार हमें देख लेना चाहिए, तो एक और बार आपका डिज़ाइन राउंड लिया जाता है। इस टाइप से dunzo का इंटरव्यू हो रहा होता है। और जैसे कि बाकी सब प्रोसेस होती है, एचआर राउंड, salary नेगोशिएशन, ये सब तो सभी कंपनीज़ में कॉमन है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में बात नहीं कर रहे होंगे। तो होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में देखा, समझा कि dunzo में कैसे क्या होता है, किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना चाहिए। डीएस पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दो अगर आप एस डी वन ज्वाइन करना चाहते हो फ्रेशर के लिए वहाँ पे, तो, तो आपको डीएस में मीडियम टू हार्ड लेवल के क्वेश्चंस, लीट कोड लेवल के क्वेश्चंस आना चाहिए, ठीक है। तो आपका आराम से dunzo क्रैक हो रही होगी। तो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, see ya, have a good day. Channel को सब्सक्राइब कर देना जिसने सब्सक्राइब नहीं करके रखा है। Okay, bye.